27 मार्च साल 1961 से विश्व रंगमंच दिवस मनाने की शुरुवात हुई इसकी शुरुवात अंतराश्टी रंगमंच संस्तान द्वारा की गई रंगमंच से संस्ताओं और समोहु द्वारा इस दिन को विशेश दिवस के रूप में आयोजित किया जाता है मनोरंजन के दृष्टी कोण से विश्व रंगमंच दिवस अपना खास इस्थान रखता है इस दिवस का एक महत्वपूर्ण आयोजन अंतराश्टी रंगमंच संदेश है जो विश्व के किसी जाने माने रंग कर्मी द्वारा रंगमंच और शान्ती की संस्कृती विशेश पर उसके विचारों को व्यक्त करता है साल 1962 में पहला अंतराश्टी रंगमंच संदेश फ्रांस के जीन काक्टे ने दिया था साल 2002 में यह संदेश भारत के प्रसिद्ध रंग कर्मी गरीश का नाड़ द्वारा दिया गया